Hey guys, so welcome back to my channel. I hope you all are doing well. तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ अपना Ram Navmi special vlog. तो किस तरह से हमने सेलिब्रेट किया, I hope कि आप सबको पसंद आएगा। नए हैं तो subscribe ज़रूर कीजिएगा।
Hey guys, so welcome back. और अभी मैं आ चुकी हूँ नहा के, मेरे बाल भी काफी ज्यादा गीले हैं फ्रेंड्स। और आप सभी को सबसे पहले हैप्पी Ram Navmi, मेरी तरफ से आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं, आपका दिन शुभ रहे। और अभी मैं बनाने वाली हूँ सारा ही जो है ना खाना, जो कि कन्या भोजन के लिए भी होता है, भगवान जी के लिए भी करने वाली हूँ। तो तैयारी करती हूँ, माता रानी का जो भी प्रसाद है ना वो सारा कुछ अभी मैं बनाऊंगी। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं फटाफट से।
तो सबसे पहले तैयारी कर लेते हैं चना बनाने का। और ये चना मैंने ओवरनाइट सोक करके रख दिया था। एक दो बार वॉश करने के बाद मैंने पानी डालकर और इसको रात भर छोड़ दिया था। अच्छे से ये फूल चुका है। बस इसको कुकर में मैंने ऐड किया है। अब इसमें थोड़ा सा ऐड करने वाली हूँ हल्दी और थोड़ा सा बिल्कुल नमक ऐड करेंगे। नमक इस समय बॉईल करते वक्त जब आप डालते हो ना चना या छोले में तो अंदर तक चला जाता है। तो हल्का सा अभी फ़िलहाल मैंने नमक डाला है, बाद में मसाला करते वक्त बाकी का नमक मैं ऐड करूँगी। और इसमें करीब एक गिलास भर के मैंने पानी ऐड किया है और इसको मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच सीटी आने दूँगी। जब तक इसमें सीटी लगती है तब तक मैं तैयारी कर लेती हूँ खीर का, क्योंकि खीर के लिए पहले से ही चावल भिगोने पड़ते हैं फ्रेंड्स। तो एक छोटी कटोरी के करीब मैंने चावल लिया है और इसको दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लूँगी और फिर इसको दोबारा से भिगो के रख दूँगी। खीर मैं लास्ट में बनाऊँगी, बस थोड़ा सा प्रिपरेशन है ना, चावल को पहले से भिगोना होता है, इसीलिए मैंने अभी भिगो के रख दिया है। और इसके बाद जो है ना कुकर में भी सीटी अच्छे से लग चुकी थी। आलू भी मैंने ऑलरेडी बॉईल करके रखा था। सारा कुछ काम थोड़ा बहुत कर लेने से आसानी हो जाती है। अब मैं करने वाली हूँ थोड़ा सा मसाला, जिसके लिए मैंने अदरक लिया है और हरी मिर्च काफ़ी सारा लिया है। इसको अच्छे से कूट लूँगी। आप चाहे तो चना मसाला बनाने के लिए जैसे कि पेस्ट का भी यूज़ कर सकते हैं, अदरक मिर्च का। जैसे कि आज कोई भी प्याज वगैरह यूज़ हम लोग नहीं करते हैं, जो भी हमारे फेस्टिवल में होता है जैसे कि, तो अदरक और मिर्च का यूज़ तो हम लोग करते हैं। तो इसको इस तरह से मैंने कूट लिया है। इसका पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं या बारीक चॉप किया हुआ भी। और ये चना को मैं चेक कर लेती हूँ, अच्छे से कुक हो चुका है फ्रेंड्स। और ये जो एक्स्ट्रा पानी है ना वो मैंने निकाल दिया था। उसको जैसे जो पानी होता है चना का पानी, उसको आप सब्जी की करी में डाल सकते हैं या सूप वगैरह बना सकते हैं। तो उसको मैंने अलग से रख दिया है और थोड़ा सा ही पानी रहने दिया है चने में। तो चना अच्छे से बॉयल हो चुका, बस इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। थोड़ा सा तेल डाला है मैंने, जीरा को पकने दिया है। इसके बाद ये अदरक और मिर्च का पेस्ट थोड़ा सा मैंने यूज़ किया, बाकी थोड़ा सा रख दिया है आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए।
तो मीडियम फ्लेम पर मैंने कुक किया है अदरक और मिर्च को। इसके बाद इसमें ऐड किया है थोड़ा सा हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, स्वाद के हिसाब से नमक, थोड़ा सा मैंने इसमें डाला है काली मिर्च का पाउडर और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे और मसाले को तीन से चार मिनट मीडियम फ्लेम पर अच्छे से कुक करूँगी। और बाकी के दिन में तो जैसे प्याज भी ऐड कर सकते हैं, बट हमारे जो हिंदू फेस्टिवल में ऑलमोस्ट प्याज वगैरह भी नहीं खाते हैं इस समय, तो इसको अच्छा लगता है वैसे भी ये अदरक और मिर्च का फ्लेवर इसके साथ। और मसाला अच्छे से जब कुक हो चुका है ना, तब मैंने इसमें ऐड किया है ये बॉईल किया हुआ चना और इसमें जो बाकी का पानी है थोड़ा सा वही काफ़ी है, इसमें ये कुक होगा। स्लो फ्लेम पर मैंने इसको कुक कर लिया था जब तक ये पानी सूख चुका है, आप देख सकते हो। इसके बाद मैंने डाल दिया है इसमें धनिया पत्ता। तो आप चाहे तो चना मसाला में अमचूर का यूज़ भी कर सकते हैं। तो बस मैंने इसी तरह से रखा है, धनिया पत्ता ऐड करके मिक्स कर लिया है और चना बनकर तैयार है। बस मैं बनाने वाली हूँ आलू की सब्ज़ी, थोड़ा सा मटर डाल दूँगी और मैंने बस कढ़ाई में थोड़ा सा तेल लिया है और आलू को मैंने ऑलरेडी बॉईल करके रखा है। तो इसमें जीरा ऐड कर लेते हैं, थोड़ा सा साबुत लाल मिर्च को मैंने तोड़ कर डाला है और इसको पकने देते हैं। और ये जब पक चुका है तब मैंने इसमें बाकी का जो अदरक और मिर्च का मैंने कुटा हुआ रखा था ना, थोड़ा सा उसको ऐड कर दिया। इसको भी हल्का सा भून लेंगे। इसके बाद मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ दो टमाटर का पेस्ट। ये मीडियम साइज़ के छोटे वाले ऑलमोस्ट ये टमाटर है, एक छोटे बोल के करीब टमाटर का पेस्ट, और क्योंकि दो आलू का मुझे बनाना है। और इसमें ऐड कर दूँगी बाकी के जो मसाले हैं ना, मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, साथ में इसमें धनिया पाउडर, स्वाद के हिसाब से नमक ऐड कर लीजिए और इसको अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। और इसमें मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा जो गरम मसाला वन टीस्पून के करीब। और जैसे प्लेन आलू की सब्ज़ी भी टमाटर वाली बन सकती है, मेरे पास मटर था इसीलिए मैं मटर ऐड करने वाली हूँ। तो बिल्कुल थोड़ा सा गरम मसाला ऐड किया है और इसमें ऐड कर लूँगी, ये मेरे पास फ्रोज़न मटर था और अभी जो फ्रेश मटर तो आ नहीं रहे हैं, तो ये फ्रोज़न मटर का मैं यूज़ कर रही हूँ। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेते हैं। इन सबको मिक्स करके ढक कर रख दूँगी मीडियम टू स्लो फ्लेम पर जब तक अच्छे से ये मसाले पक ना जाए। थ्री टू फोर मिनट्स इसको रखती हूँ ढक कर और इसमें से ऑयल भी सेपरेट हो जाता है तब तक। तो इसको अभी रखा है मैंने, इसके बाद थोड़ी देर बाद इसको चेक करते हैं। आप देख सकते हो तेल बिल्कुल ऊपर आ जाता है, तो मसाले हमारे बिल्कुल प्रॉपरली डन है। और बस इसमें डाल दूँगी बॉईल किया हुआ हल्का सा मैश किया हुआ आलू और ज़रूरत के हिसाब से इसमें पानी ऐड करते हैं जैसा आपको चाहिए होता है ना, जैसे कि थिक करी या जैसे कि पतली वाली करी। तो बस इसको मिक्स किया है और मैं एक ग्लास के करीबन भर के पानी ऐड करूँगी और इसको कम से कम आठ से दस मिनट कुक होने दूँगी।
तो थोड़ा सा पानी मैंने ऐड किया है, मिक्स कर लेते हैं। ढक के रख दूँगी स्लो टू मीडियम फ्लेम पर। बीच बीच में थोड़ा सा चेक कर लूँगी, थोड़ा सा थिक वाला हो जाना, बस इतना करूँगी। तो ये हल्का सा जो है ना पानी भी डिक्रीज़ हो चुका है, थिक हो चुका है और इसमें ऊपर से मैंने धनिया पत्ता ऐड किया है। बस ये सिंपल सी आलू मटर की सब्ज़ी बनकर तैयार है। तो आलू मटर की सब्ज़ी बनकर तैयार है। इसको मैं डिश आउट कर लेती हूँ। थोड़ा सा ऊपर से डाल देंगे धनिया पत्ता और जैसे कि चना मसाला है, साथ में ये भी एक सब्ज़ी हो जाएगी। तो बस इसको ढककर एक तरफ रखती हूँ।
बनाने वाली हूँ खीर और ये चावल है ना, कम से कम आधे घंटे के लिए मैंने फुला दिया था तो अच्छे से बिल्कुल सॉफ्ट हो गया। अब मैं इसको तोड़ के डालूँगी। तोड़ के डालने से क्या होता है ना, इस तरह से बिल्कुल तोड़ के डालिएगा जिससे कि चावल जल्दी पकते हैं और साथ में जो है ना आपकी जो खीर है बहुत अच्छी बनती है। तो इस तरह से बनाइएगा, बहुत अच्छी बनती है और जल्दी भी बनती है। तो ये चावल मैं डालने वाली हूँ। दूध को मैंने अच्छे से बॉईल कर लिया है। ये करीब एक किलो के बराबर है फ्रेंड्स ये दूध अच्छे से उबल चुका है। और इस तरह से बिल्कुल मैं ना जितना हो सके आप इसको मसल लीजिए, इस तरह से तोड़ के डालिएगा। और तुरंत इसको चला लेना होता है क्योंकि ये गुठली पड़ जाती है नीचे में ना, इसीलिए। तो इसको दो से तीन बार चला लेते हैं और बिल्कुल स्लो फ्लेम पर इसको बनने के लिए मैं रखूंगी।
तो इसलिए मैंने चावल को पहले से ही फुला के रखा था और इसको अच्छे से मैश करके डालिएगा। जितने अच्छे छोटे दाने आप कर लोगे ना, उतने अच्छी आपकी खीर बनेगी, बिल्कुल गाढ़ी जैसी। और इसमें मैंने थोड़ा सा इलायची पाउडर भी साथ ही साथ डाल लिया है। अच्छे से चला लेना है ताकि लम्स फॉर्म ना हो, वरना चावल इकट्ठे हो जाएंगे। और बस इसको अच्छे से चलाने के बाद मैंने इस तरह से ढक दिया है, एक चिमटा रख दिया ऊपर से थाली, ताकि ये ओवरफ्लो भी नहीं होगा और पकते भी रहेगा। और स्लो फ्लेम पर मैंने इसे कुक होने दिया था जब तक कि जो चावल है ना अच्छे से सॉफ्ट हो चुके थे। अब मैंने इसमें डाला है काफ़ी हद तक जो है ना दूध भी कम हो चुका है, चावल पक चुके। तब मैंने जो भी पसंद के ड्राई फ्रूट्स हैं ना वो ऐड कीजिए। मैंने इसमें किशमिश और साथ में काजू ऐड किया और एक बोल के करीब इसमें भर के शक्कर ऐड किया। शक्कर अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मिक्स किया है और इसको अभी थोड़ी देर और कुक होने देंगे, बीच-बीच में चलाते जाऊंगी। थोड़ी देर मैंने फोर टू फाइव मिनट्स और इसको कुक होने दिया था और ये खीर बनकर तैयार है। इसके बाद अब मैं बना लेती हूँ सूजी का हलवा। तो मैंने एक छोटे बोल के करीब सूजी ऐड किया है पैन में और इसमें जैसे हम सूजी लेते हैं ना उसी हिसाब से अगर आप घी लेते हो तो अच्छा टेस्टी बनता है। कोई भी हलवा ज़्यादा घी में ही अच्छा लगता है। काफ़ी सारा घी ऐड कीजिए और अच्छा बनता है। और फ्रिज में रखा हुआ ये एक्चुअली घी था, इसीलिए थोड़ा सा जम गया है। तो इसको मैं अच्छे से पिघला लूँगी। थोड़ा सा घी मुझे कम लगा तो मैंने एक्स्ट्रा और ऐड किया है। जितना अच्छा घी रहेगा उतना ही आपका हलवा टेस्टी बनता है। तो उसको अच्छे से बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक पका लिया था और अच्छी सी खुशबू आने तक बस सूजी को पकाना होता है।
तो अच्छा सा कलर आ चुका है और इसी में मैंने थोड़ा सा किशमिश और साथ में काजू ऐड करके इसको भी हल्का सा रोस्ट कर लूँगी। साथ ही साथ आप चाहे तो पहले से रोस्ट करके डाल सकते हो। और इसके बाद इसी में मैंने भून लिया है इन दोनों को भी ड्राई फ्रूट्स को। और इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी, जैसे कि एक बोल के करीब मैंने सूजी लिया है तो करीब चार से पाँच कटोरी के करीब पानी लग जाता है। और डिपेंड करता है कि सूजी आपकी मोटी वाली आई है या बारीक वाली। तो मेरे पास इस बार ना जो मैंने मंगवाया था तो ये थोड़ी सी जो है ना बारीक वाली है। अब मैंने इसमें डाला है एक बोल से थोड़ा सा कम इसमें शक्कर ऐड किया है। और इसको अब हम कुक करने वाले हैं। थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड कर देते हैं खुशबू के लिए। और इसको अच्छे से बिल्कुल चलाते हुए मीडियम टू स्लो फ्लेम पर कुक करते जाना है। धीरे धीरे ये थिक होने लगेगा। तो थोड़ी सी जो मोटी वाली सूजी है थोड़ा सा पकने में वक्त लगता है, बारीक वाली फटाफट से पक जाती है। तो बस जैसे ही पैन छोड़ने लगे ना, आप देख सकते हो घी अच्छे से डालेंगे तो बहुत अच्छा सा टेक्सचर भी आता है, खाने में भी टेस्टी लगने वाला है। और इसी तरह से ये पैन भी छोड़ देता है। तो बस हलवा बनकर तैयार है। तो मीठा भी बन चुका है। अब मैं आटे की तैयारी कर लेती हूँ, पूरी वाला आटा। और इसके लिए मैंने गेहूँ का आटा लिया है, थोड़ा सा नमक ऐड कर लिया है और सेमी हार्ड सा जो है ना डो तैयार कर लेती हूँ। और आप देख सकते हो आटा काफ़ी ज़्यादा है क्योंकि मैं जो है ना कन्या भोजन करवाती हूँ, यानी बाहर भिजवा देती हूँ। जो दूध वाले आते हैं ना दूध देने, उन्हीं के हाथ में मैं दे देती हूँ फ्रेंड्स, वो लेके चले जाते हैं प्रसाद और वो छोटी बच्चियों को दे देते हैं, बांट देते हैं। साथ में जो है ना पैसे वगैरह भी मैं साथ में रख देती हूँ बच्चों को देने के लिए। तो इसीलिए आप देख सकते हो आटा मैंने काफ़ी सारा किया है, चना वगैरह सारा ही कुछ ज़्यादा बनाया है। तो हमारे यहाँ जैसे कि हलवा, पूरी, चना, खीर और साथ में पुआ भी बनता है फ्रेंड्स। तो पुआ के लिए मैं लूँगी ये एक कटोरी के करीब गेहूँ का आटा है, उसमें एक छोटी कटोरी के करीब इसमें डाला है, यानी चार से पाँच चम्मच के करीब ऐड किया है शक्कर। थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड कर लेते हैं, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जो मीठा वाला पुआ होता है ना, यानी इसको गुलगुले भी कहते हैं शायद बहुत लोग, तो गुलगुले जो कह सकते हैं, तो वो बनता है हमारे यहाँ, साथ में प्रसाद में चढ़ता है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको मिक्स कर लेंगे और एक साथ ये बिल्कुल जो है ना शक्कर भी मेल्ट हो जाएगा करते करते। तो इसीलिए इसमें हल्का सा ही पानी ऐड करेंगे, बहुत ज़्यादा पानी नहीं। तो थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और आटा भी फूलेगा, इसको थोड़ी देर फिर हम रख देंगे। अच्छे से इसको मिक्स कर लिया, आप देख सकते हो इस तरह से जैसे ही जो शक्कर मेल्ट होने लग जाता ना तो ये और पतला होने लगेगा। इसीलिए ज़्यादा पतला करने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसका हम बनाने वाले हैं पुआ। तो ये एक तरफ अभी इसको अच्छे से मिक्स करके मैं रख दूँगी ढककर, ताकि ये जो शक्कर वगैरह अच्छे से जो घुल जाए और साथ ही साथ आटा भी अच्छे से फूल जाएगा। तो मैं इसको ढककर रख देती हूँ, तब तक मैं तैयारी कर लेती हूँ पूरी बनाने का। तो इसको ढककर रहने देती हूँ, कम से कम 10 से 15 मिनट भी रहेगा तो भी आप बना सकते हो गुलगुले। और इसके बाद जो है ना मैं तैयारी कर लेती हूँ पूरी का, एक साथ थोड़ा सा बेल लूँगी।
तो सबसे पहले मैं माता रानी के लिए जो है ना प्रसाद निकालती हूँ तो उसी के लिए अभी सारी जो है ना थाली फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तैयार कर रही हूँ। तो थोड़ी सी पूड़ी सेकूँगी, बाद में जो बाकी का देने का है और घर के लिए थोड़ी सी और सेकनी पड़ेगी। तो आज काफ़ी सारा जो है ना सुबह से काम लगा हुआ था, सुबह मॉर्निंग का बहुत सारा काम होता है और अभी का काम तो पूरा टाइम तो फेस्टिवल में ऐसे ही चला जाता है, बिल्कुल जो है ना हाउस वाइफ जो कह सकते हैं काफ़ी ज़्यादा थक जाते हैं हम लोग भी। तो सुबह सुबह आज बहुत ज़्यादा गर्मी भी थी एक्चुअली, तो फटाफट से मैंने पूरियाँ एक एक दो दो करके दाल डाल के फटाफट से निकाल ली है। तो आज रोशनी की भी छुट्टी है और कोचिंग की भी छुट्टी कैसे भी मिल गई, वरना आज भी जाना होता कोचिंग। तो इतना ज़्यादा काम होता है, ऊपर से धूप में जाओ कोचिंग छोड़ने तो बहुत ही मुश्किल होती है मेरे लिए तो। तो ये पूरी वगैरह मैंने सेक ली थी और रोशनी का भी नहाना धोना हो चुका था फ्रेंड्स, वो अभी पढ़ने बैठी है तो वो वेट कर लेती है, वैसे भी थोड़ा सा देर भी होगा ना तो चल जाता है। बट पापा को मैंने ऑलरेडी बनाना दे दिया था खाने के लिए, यानी केला जब तक खा लेंगे जब तक ये सारा कुछ बनेगा फिर एक ही साथ सारे लोगों का खाना हो जाएगा। तो ये फटाफट से जो है ना मैंने ये पुआ डाल के सेक लिया है, जो बैटर भी अच्छे से फूल चुका था, बिल्कुल गर्म तेल में मीडियम टू हॉट ऑयल में इसको करना पड़ता है। इस तरह से छोटे बड़े जैसा चाहो आप बना सकते हो। अच्छा सा कलर आने के बाद मैंने इसको निकाल लिया है और आज तो बहुत ज़्यादा धूप निकली हुई है वैसे भी। और सबसे पहले मैं भगवान जी की जो है ना थाली निकाल लेती हूँ। सबसे पहले अभी हम लोग करने वाले हैं पूजा, हवन वगैरह भी होता है आज के दिन, छोटा सा हवन कर लेते हैं घर पर ही। और रोशनी भी साथ है मेरे। तो बचपन से मैं देखते आई थी मम्मी को करते हुए और मैं भी साथ में मम्मी के बैठती थी, करती थी साथ में पूजा। तो वही सारा कुछ मैंने सीखा है, बनाना करने से लेके सब कुछ, किस तरह से पूजा पाठ किया जाता है, क्या-क्या डलता है। तो जो हम माँ बाप से सीखते हैं ना, घर में देखते हैं या बाकी का जो भी ससुराल में देखते हैं, वो सब हम सीख जाते हैं। बस यही है कि आपको तालमेल बैठाना आना चाहिए अपने मायके में भी और शादी के बाद अपने ससुराल में भी। तो जो भी हमें संस्कार मिलता है सबसे पहले अपने माँ बाप से ही मिलता है। तो बस काम ऐसा कीजिए कि किसी का सर ना झुके, चाहे अपने माँ बाप का या अपने ससुराल का। कोशिश कीजिए जिस तरह से हम अपने माँ बाप को सम्मान आदर देते हैं ना, उसी तरह से अपने सास ससुर को भी दे। अगर वो अच्छे हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर आप सेवा करोगे तो भगवान आपको देखता है। अगर अच्छे नहीं भी है आपके इन लॉज तब भी आप उनके जैसा मत बनिए, आप हमेशा सबके लिए अच्छा ही सोचिए। तो बस विचार अच्छे होने चाहिए, सोच अच्छे होने चाहिए, कर्म अच्छे कीजिए, बस भगवान आपका साथ देंगे हमेशा ही। तो जय श्री राम। आप सभी को इसी तरह से अपने जीवन को अच्छा बनाइए फ्रेंड्स। और ये जो है ना हवन का सारा कुछ इस तरह से मैं जो है ना एक पॉजिटिविटी देता है आपको, पूरे घर में करना चाहिए इसको। और इसकी जो खुशबू होती है ना, जो आरती वगैरह की, जो हवन की, बहुत अच्छी लगती है मुझे। तो एक पॉजिटिव वाइब्स ही आती है फ्रेंड्स। तो आज का दिन बहुत ज़्यादा Ram Navmi का शुभ है, श्री राम का दिन, माता रानी का, सभी का।
और इस तरह से रोशनी भी हेल्प कर रही है, आप देख सकते हो रोशनी पार्सल तैयार कर रही है जो कि कन्याओं के लिए है फ्रेंड्स। तो जैसा जैसा मैं बता देती हूँ ना, पिछली साल भी रोशनी ने ही किया था। तो अब मैं प्लेटिंग कर लेती हूँ। तो एक थाली में मैंने रखा है चना मसाला, साथ में आलू मटर की जो ग्रेवी वाली हल्की सी थिक हो चुकी है वो सब्जी, खीर है, हलवा है, साथ में पूरी है और मैंने रख दिया है बीच में पुआ, ये मीठे वाले गुलगुले और ये तैयार हो चुकी है Ram Navmi वाली थाली। तो पूजा में जो मैंने थाली चढ़ाई थी ना भगवान जी के लिए, तो उसमें मैंने जो हलवा, पूरी, चना और साथ में खीर और पुआ रखा था, बट ये जो मटर आलू की सब्ज़ी मैंने नहीं रखी थी। अभी जो थाली है मैंने सारा कुछ रख दिया है फ्रेंड्स। और इसके बाद जो भी है थोड़ा बहुत काम है मेरे को Kitchen में।
तो फ्रेंड्स खाना मैंने दोनों को दे दिया है, पापा को और रोशनी को। मैं करने वाली हूँ देर से खाना, क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा ना पानी पी लिया था, इतना ज़्यादा मुझे प्यास लग रही थी। सुबह से मैं काम कर रही थी तो प्यास बहुत ज़्यादा लग रही थी, तो वो पी के मेरा स्टमक बिल्कुल फुल है। मैं खाऊंगी देर से, मैंने बना के रख दिया है। तो आज का जैसे कि अभी तो काम मेरा काफी ज्यादा पड़ा है, अभी Kitchen में क्लीन करूंगी और जो भी खाने का जो भी सामान है ना उन सबको छोटे बर्तन में डाल के रख दूंगी और सीधा फ्रिज में रख दूंगी, क्योंकि अभी गर्मी है तो खाना खराब भी हो जाता है, तो फ्रिज में डाल के रख दूंगी। जब मेरा मन करेगा ना तब मैं खाऊंगी। Kitchen को साफ करूंगी, तो अभी भी काम बहुत ज्यादा है मेरा। तो ये व्लॉग मैं एंड करती हूँ। I hope you like this video. नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा and happy Ram Navami to all of you once again. आपका दिन शुभ जाए। Bye bye, take care.